Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Rajasthan Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो आप वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लेना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। आज का पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में लोकनाट्य की सबसे लोकप्रिय विधा है वो कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ख्याल। यानी कि दोस्तों राजस्थान की जो लोकनाट्य है उसकी सबसे लोकप्रिय विधा है ख्याल। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बाणगंगा का मेला कहाँ पर बढ़ता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो जयपुर है। बाणगंगा है वो जयपुर में है, तो बाणगंगा का मेला भी जयपुर में ही भरेगा। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किस लोकनाट्य की प्रस्तुति के समय इसके मुख्य गीतों का संबंध चौमासा, वर्षा ऋतु का वर्णन व गणपति वंदना से है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों रम्मत। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किस कलाकार ने गोपीचंद तथा हीर रांझा तमाशा प्रारंभ किया था? किस कलाकार ने गोपीचंद तथा हीर रांझा तमाशा प्रारंभ किया था? इसका करेक्ट आंसर है वासुदेव भट्ट ने। वासुदेव भट्ट ने है वो गोपीचंद व हीरा रांझा तमाशा शुरू किया था। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बिनकार रजब अली किसके दरबारी थे? तो इसका करेक्ट आंसर है सवाई राम सिंह के। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राधा गोविंद संगीत सार नामक विख्यात संगीत ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है वज्रपाल भट्ट। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राग मंजरी व रागमाला के रचयिता कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर है पुंडरीक विट्ठल। पुंडरीक विट्ठल के द्वारा राग मंजरी व रागमाला है वो लिखा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन पुंडरीक विट्ठल। अगला क्वेश्चन है, संगीतज्ञ के देवर्षि ब्रजपाल भट्ट किसके दरबार में थे? तो इसका करेक्ट आंसर है सवाई प्रताप सिंह के दरबार में। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कथक के जयपुर घराने के प्रवर्तक है। तो कथक जो नृत्य है उसके, उसके जो जयपुर घराना है उसके प्रवर्तक कौन थे? तो ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर बहुत बार पूछा जा, जा चुका है। भानुजी हैं वो कथक नृत्य के प्रवर्तक थे। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला। तो देखिए एक तरफ है संगीत घराना, दूसरी तरफ है प्रवर्तक। तो इसका जो हम देखिए दिल्ली घराना है, तो ए पर दिया गया है दिल्ली घराना, तो इसका मिलान होगा सदारंग खां से। प्रवर्तक कौन है? सदारंग खां से। अगला है मेवाती घराना, तो ये कहाँ का है? घग्गे नजीर खां का। और अतरौली घराना है वो किसका है? अली बंधु का। और पटियाला जो घराना है वो है साहब खां का। तो इसका जो मिलान है वो सही हो जाएगा तीन number option C option correct होगा। अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा के दरबारी व एकलिंग जी का महात्म्य के रचयिता कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों कान्हा व्यास। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जयपुर के किस शासक के दरबार में बाईस विद्वानों की एक मंडली थी जिसे गंधर्व बाईसी कहा जाता था? तो इसका करेक्ट आंसर है सवाई प्रताप सिंह।
अगला क्वेश्चन है, अंग्रेज औरंगजेब के शासनकाल में निष्कासित संगीतज्ञों को आश्रय प्रदान करने वाली रियासत कौन सी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है अलवर रियासत। ए ऑप्शन इसका सही होगा। औरंगजेब के शासनकाल में निष्कासित संगीतज्ञों को आश्रय प्रदान किया था अलवर रियासत ने। अगला क्वेश्चन है, कला मर्मज्ञ कोमल कोठारी का संबंध किस संस्थान से है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों रूपायन संस्थान। अब आप कमेंट में जरूर बताएं कि रूपायन संस्थान है वो कहाँ पर है, कौन से जिले में है। कला मर्मज्ञ व कोमल कोठारी का संबंध है वो रूपायन संस्थान से है। इसका स्थान जरूर बताएं, रूपायन रूपायन संस्थान है वो किस जिले में है। अगला क्वेश्चन है, शेखावाटी क्षेत्र में प्रचलित व्यावसायिक लोक नृत्य कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों चंग, गिंदड़ और कच्छी घोड़ी, तीनों ही शेखावाटी क्षेत्र के व्यावसायिक लोक नृत्य हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो सोलह नंबर क्वेश्चन है, शिव भस्मासुर की कथा पर आधारित लोकनाट्य जिसे लोक नाटकों का मेरुदंड कहा जाता है, तो वह कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों गौरी नृत्य। ओके, डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, करणी माता का बचपन का नाम क्या था? अगला क्वेश्चन है, करणी माता के बचपन का नाम क्या था? इसका जो करेक्ट आंसर है तो वो है रिदुबाई। बी ऑप्शन है सही होगा। करणी माता का बचपन का नाम रिदुबाई था। किस देवी के मंदिर के सामने बोहरा की छतरी है जहां पर पुजारी झाड़ फूंक द्वारा विविध रोगों का निवारण करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है केला देवी। डी ऑप्शन इसका सही होगा। बोहरा की छतरी है, डी ऑप्शन इसका सही होगा, केला देवी। अगला क्वेश्चन है, करौली में केला देवी का मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये कालीसिल नदी के किनारे स्थित है। सी ऑप्शन सही होगा कि केला देवी का मंदिर है वो कालीसिल नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन है, लांगुरिया गीत किस मेले का आकर्षण है? लांगुरिया जो गीत है वो किस मेले का आकर्षण है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है आपको पता होगा केला देवी है वो करौली में है, तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों केला देवी का मेला। डी ऑप्शन इसका सही होगा। और लांगुरिया गीत है वो गाया जाता है केला देवी के मेले में। अगला क्वेश्चन है, आई माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आई माता का मंदिर है वो बिलाड़ा में स्थित है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किस माता के मंदिर में दीपक के लो से केसर टपकती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आई माता का मंदिर, आई माता का मंदिर है वहां पर दीपक है, तो दीपक की लो है वहां से केसर टपकती है। ऐसा एक मंदिर है जहां पर केसर टपकती है उसके दीपक की लो से, तो आई माता के मंदिर में ऐसा होता है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। पांचाल जाति की कुलदेवी त्रिपुर सुंदरी या तुरताई माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों तलवाड़ा, बांसवाड़ा। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, आमेर के किस शासक ने पूर्वी बंगाल से शिला देवी की मूर्ति को लाकर आमेर के महलों में स्थापित किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है राजा मानसिंह। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की एकमात्र देवी जिसकी खंडित मूर्ति की पूजा की जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर है शीतला माता। सी ऑप्शन इसका सही होगा। शीतला माता की जो खंडित मूर्ति है उसकी पूजा की जाती है, ये एकमात्र ऐसी देवी है। अगला क्वेश्चन है, सील की डूंगरी चाकसू स्थित शीतला माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है सवाई माधो सिंह ने। बी ऑप्शन इसका सही होगा। सील की डूंगरी है और चाकसू स्थित है, वहां पर शीतला माता का जो मंदिर है उसका निर्माण सवाई माधो सिंह ने करवाया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अब जोड़े दिए गए हैं, गलत जोड़ा कौन सा है वो हमें देखना है। तो चौथ माता का चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर में, ये सही है। आवड़ माता भूगांव जैसलमेर में है, ये भी सही है। नारायणी माता जयपुर में, ये गलत है। और डी ऑप्शन है सकराई माता उदयपुर वाटी झुंझुनू में, ये सही है। तो इसका करेक्ट आंसर तो हो जाएगा सी ऑप्शन, और इसका जो मिलान है वो है सी ऑप्शन गलत। नारायणी माता है वो जोधपुर में, जयपुर में नहीं है। ओके, नारायणी माता जयपुर में नहीं है। अगला क्वेश्चन है, सैनिकों की कुल देवी कौन सी देवी कहलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा तनोट माता है जैसलमेर में, जो सैनिकों की कुलदेवी कहलाती है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। आशापुरा माता जी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है नाडोल पाली में, मोदरा जालोर में, पोकरण जैसलमेर में। इन तीनों स्थानों पर आशापुरा माता जी का मंदिर स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी स्थानों पर। अगला क्वेश्चन है, जीर्ण माता का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है सीकर में। हर्ष की पहाड़ी, हर्ष का मंदिर, जीर्ण माता का मंदिर, ये सभी सीकर में स्थित है। इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रानी सती का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा झुंझुनू। झुंझुनू में रानी सती का जो मंदिर है, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। नारायणी माता का मूल नाम क्या था? इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों करमेती बाई। करमेती बाई है वो नारायणी माता का मूल नाम था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, करौली के यादव वंशी यादव राजवंश की कुलदेवी रूप में विख्यात है। करौली के यादव वंश की राज, जो राजवंश की कुलदेवी है वो कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है केला देवी। केला देवी है वो करौली के यादव वंश है, उनकी कुलदेवी है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, लूले लंगड़े और लकवाग्रस्त लोगों को स्वास्थ्य लाभ प्रदान करती हैं। तो ऐसी कौन सी माता है जो लूले लंगड़े और लकवाग्रस्त लोगों को स्वास्थ्य का लाभ प्रदान करती हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है आवरी माता। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किस देवी ने हाकड़ा नदी को चुल्लू भर में चुल्लू भर आचमन में आच आचमन कर सोख लिया था? यानी कि दोस्तों एक एक चुल्लू में पूरा है वो सोख लिया था, ऐसी कौन सी देवी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है आवड़ माता। डी ऑप्शन इसका सही होगा। हावड़ा की जो नदी थी उसे एक चुल्लू में भर करके आचमन कर सोख लिया था, तो वो थी आवड़ माता। डी ऑप्शन इसका सही होगा। प्रतिवर्ष भाद्रपद माह में किस देवी का मेला लगता है? तो इसका करेक्ट आंसर है रानी सती। सी ऑप्शन इसका सही होगा। रानी सती का मंदिर किस जिले में है, ये आप कमेंट में जरूर बताएं। ऊपर हमने ये इस जो क्वेश्चन का आंसर है वो बता दिया था कि रानी सती है वो कहाँ पर है, किस जिले में है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में एकमात्र मंदिर जहाँ देवी के पीठ का श्रृंगार व पूजा की जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ब्राह्मणी माता सोरसन बारह में। ब्राह्मणी माता सोरसन बारह में ब्राह्मणी माता का मंदिर है जहां पर जो देवी है उसकी पीठ का श्रृंगार है, उसकी पूजा की जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, ब्राह्मणी माता सोरसर बारह। अगला क्वेश्चन है, बारह भाइयों का मेला किस जिले में आयोजित किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर है धौलपुर। धौलपुर के अंदर बारह भाइयों का मेला आयोजित किया जाता है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से संत सांप्रदायिक सद्भाव के लिए जाने जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है रामदेव जी, गोगा जी, पीपा जी। ये तीनों ही हैं वो सांप्रदायिक सद्भावना के लिए जाने जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करें।